नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। आज जो चर्चा का विषय है वो ऑनरेबल हाई कोर्ट के द्वारा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को विशेष आदेश को लेकर है और बड़ी नाराजगी जा रही जाहिर की। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा कि जो पार्क मस्जिद के कब्जे में है उस पार्क पर आप एक्शन क्यों नहीं लेते, आप उसको खाली क्यों नहीं करवाते, आप उसको क्यों पेंडिंग डाले हुए हो। आप सोचिए कि हाई कोर्ट इतने गुस्से में था कि एमसीडी मतलब म्युनिसिपल कॉरपोरेशन वहाँ पर मौजूद हुई और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने कहा कि साहब आज हमारे लॉयर नहीं आ रहे हैं, मैं इंस्ट्रक्शन लेकर बताता हूँ। वक्फ बोर्ड भी उसमें शामिल हुआ था। पिछली तारीखों पर वक्फ बोर्ड ने इम्प्लीट किया था कि साहब हमें भी पार्टी बना ली जाए, उसके गेट हमारे पास हैं, पार्कों का, पार्कों में जो जो मस्जिद बनी हुई है, मस्जिद का जो कब्जा है वो साहब हमारा है। जबकि शाही इमाम उस मस्जिद पर बैठे हुए हैं और शाही इमाम अपने आप को ये कह रहे हैं कि साहब हम वक्फ बोर्ड के हिस्से नहीं हैं, वक्फ अलग चीज़ है और हमारा ये पर्सनल है। इस मामले में हम सब जान ही रहे हैं कि देश में एक अलग तरह की कंपेन चलाई गई। थोड़ा सा पाँच मिनट उसको समझ लेते हैं कि जिस समय आज़ादी हमको मिली, आज़ादी के समय पर जो प्रक्रिया चलनी शुरू हुई, आज़ादी की प्रक्रिया एक्चुअली अगर एक्चुअल में कहें तो सन 1941-42 में शुरू हुई थी। 1941 में प्रक्रिया शुरू होने से तात्पर्य था कि world war one, world war two के समय पर जो नेगोशिएशन शुरू हुए 1941 से, उन नेगोशिएशंस में पहली कंडीशन ये रखी गई कि पूरे विश्व से इंपीरियलिज्म को ख़त्म करना है। अगर पूरे विश्व से इंपीरियलिज्म ख़त्म नहीं होगा, यानी कि उपनिवेशवाद ख़त्म नहीं होगा, यूरोपियन कंट्रियों के कब्जे ख़त्म नहीं होंगे, तो फिर भा तो फिर ये विश्व युद्ध कभी रोका नहीं जा सकता, ये मारकाट होती रहेगी। बड़ी मुश्किल से उसके नेगोशिएशंस के टाइम पर फाइनल नेगोशिएशन ये हुआ कि सभी देशों का जो दूसरे देशों पर कब्जा है उनको वो देश छोड़ने पड़ेंगे। तो कुछ देशों में आंदोलन चल रहे थे, कुछ देशों में आंदोलन नहीं चल रहे थे, कुछ देशों में आंदोलन करने की स्थिति नहीं थी और वो आंदोलन करते तो वो सफल हो नहीं सकते थे। मैं कहूँ मॉरिशस, श्रीलंका, मालदीव या अभी युगांडा की बात आई जो बेल्जियम के कब्जे में था, ये ये खाली ये ये युद्ध करने की स्थिति में नहीं थे। ये ये क्या आंदोलन करेंगे? आंदोलन ये छोटे-छोटे कंट्री हैं, अगर वो लोग चाहते यानी कि ईसाई चाहते तो उनको पांच मतलब मतलब उनको ख़त्म करना उनके लिए कोई बहुत मुश्किल काम नहीं था। आज़ादी हुई तो फिर उस समय ईसाइयों ने जो पूरे विश्व पर उपनिवेशवाद बनाकर रखा था, खाड़ी को कब्जे में करके रखा था, हमको कब्जे में करके रखा था, भारतीय उपमहाद्वीप को पूरे कब्जे में करके रखा था, यहाँ तक कि नॉर्थ ईस्ट को कब्जे में करके रखा था, उन्होंने एक प्लान बनाया और प्लान ये बनाया कि हम सभी देशों को विखंडित करके जाएंगे। आज मैंने दोपहर में चर्चा की थी, आप उस उस लेक्चर को देखिएगा कि युगांडा रवांडा के मामले में ब्रिटेन इस समय जूझ रहा है, उनके सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया है, ऋषि सुनक ने जो ऑर्डर किया है और ये कहा है कि हम इनको वहाँ वापस भेजना चाहते हैं, तो हूती बनाम तुत्सी, ये दो समुदाय वहाँ लड़ा कर चले गए। माइनॉरिटी को वो क्या करते थे कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी उस देश की होती थी, उस माइनॉरिटी कम्युनिटी को इतना वो पावरफुल कर देते थे, इतना उसमें भर देते थे कि माइनॉरिटी कम्युनिटी मेजोरिटी के ऊपर हावी हो जाए, और हावी इस तरह से हो कि वो दोनों लगातार लड़ते रहें। भारत में भी वो ऐसे ही करके जाना चाहते थे। भारत में पाँच सौ बासठ रियासतों को अलग देश बनाना चाहते थे और ऊपर से टू नेशन थ्योरी ले ही आए थे। इससे पहले उन्नीस सौ सैंतीस में वो म्यांमार यानी कि भारत का हिस्सा वर्मा उसको अलग कर ही चुके थे। नेपाल के साथ उन्नीस सौ दस में ट्रीटी कर ही चुके थे। नेपाल को बहुत सारा हिस्सा वो दे ही चुके थे और कुल मिलाकर श्रीलंका को अलग कर चुके थे। कुल मिलाकर अगर मैं बात कहूं कि हमारे मलय द्वीप से लेकर पूरे दस देश उसमें नए बना दिया उन्होंने और पाँच सौ बासठ उनका प्रपोजल था। कैसे करेंगे? क्योंकि पूरे के पूरे ईसाई समुदाय का एक फॉर्मूला था कि अगर देश में आ, कोई बड़ा रिलीजन है यानी कि हिंदू मुसलमान है तो फिर उस माइनॉरिटी को उत्साहित कर दिए, मेजोरिटी को हतोत्साहित कर दिए। और अगर वहाँ पर उनकी एथनिक कम्युनिटी है, जैसे मैंने रवांडा की बात करी कि होती या होत या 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 और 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 जो तुत्सी समुदाय है उनके बीच में झगड़ा करवा दिया। वो दोनों ईसाई थे फिर भी उनको करके गए और और ईसाई में उनको कन्वर्ट कर ही लिया था। यूएसए से जब वो निकले थे तो यूएसए पूरा कन्वर्ट करके निकले थे। कनाडा से जब वो निकले थे तो कनाडा को कन्वर्ट करके निकले थे। केवल कनाडा में और यूएसए में जो स्पेनिश है या जो ब्रिटिश है उनका वहाँ कनेक्शन खत्म हो गया था, लेकिन वो ब्रिटिश ही राज्य कर रहे थे, ब्रिटिशर्स राज्य कर रहे थे, क्योंकि वहाँ वो एथनिकली कन्वर्ट कर चुके थे, पूरा का पूरा ओरिजिनल रिलीजन खत्म करके अपने लोगों को वहाँ स्थापित कर चुके थे। ऑस्ट्रेलिया में अपने लोगों को स्थापित कर चुके थे, साउथ अफ्रीका में अपने लोगों को स्थापित कर चुके थे, न्यूजीलैंड में अपने लोगों को स्थापित कर चुके थे, कनाडा में, मैक्सिको में, या मैं यूएसए की बात करूं, इनमें सब में वो अपने लोग स्थापित कर चुके थे। यानी कि ब्रिटिशर्स या मैं कहूँ यूरोपियंस वहाँ पर जाकर उनकी कई पीढ़ियाँ वहाँ पर पैदा हो चुकी थी और अभी तक वही वहाँ पर राज्य कर रहे हैं। उन्होंने वहाँ की एथनिक कम्युनिटी, जो ओल्ड इंडियन जिनको कहा जाता था, नेटिव कम्युनिटी कहा जाता था, वो नेटिव कम्युनिटी उन्होंने वहाँ समाप्त कर दी थी। इसलिए आज भी अगर कहा जाए कि भाई कनाडा स्वतंत्र है क्या, यूएसए स्वतंत्र है क्या, मैक्सिको स्वतंत्र है क्या, ऑस्ट्रेलिया स्वतंत्र है क्या, न्यूजीलैंड स्वतंत्र है क्या, साउथ अफ्रीका स्वतंत्र है क्या, तो कहने के लिए कहा जा सकता है कि वो स्वतंत्र हैं, लेकिन सत्य ये है कि उसमें उनके ही लोग शासन कर रहे हैं जो वहाँ से आए थे।
बाकी की जो वहाँ की ओरिजिनल कम्युनिटी थी उसको या तो उन्होंने रिलीजन चेंज कर दिया था, फेस लिफ्ट करके उनको समाप्त कर दिया था, या फिर उनको जड़ से समाप्त कर दिया था। कनाडा में आपने देखा कि लाखों की संख्या में कंकाल मिले हैं और वो भी चर्चों के नीचे और वो स्कूलों के नीचे। तो समझ लीजिए कि जो नहीं कन्वर्ट हुआ उसको मार दिया या फिर वो कन्वर्ट हो गए थे। तो मैं कहूँ कि रवांडा की जो बात है वहाँ पर यही हुआ होगा कि होती या, या हाथी समुदाय और टुटसी समुदाय ये क्रिश्चियन बन गए, अपनी ओरिजिनलिटी खो बैठे। हमारे यहाँ भी उन्होंने ये खेल खेला और उस खेल में वो सफल भी बहुत बड़े स्तर पर हो गए। लेकिन भारत की जड़ें इतनी गहरी थी, भारत के हिंदू समाज की जड़ें इतनी गहरी थी कि वो ईसाइयत स्वीकार करने के बावजूद, बहुत बड़ी तादाद में ईसाइयत स्वीकार करने के बावजूद जब हम स्वतंत्र हुए तो वो वापस आ गया। उनको मालूम था कि अभी ये सही से ईसाई बन नहीं पाए और यूरोपियंस यानी कि जो वो ईसाई वहाँ के ओरिजिनल ईसाई हैं वो यहाँ पर रह नहीं पाए, क्योंकि वर्ल्ड वार की वजह से खाली करना पड़ा था, इसलिए उनकी ब्रीडिंग यहाँ पर नहीं हो पाई, सबको वापस, गोरों को वापस जाना पड़ा। भारत में केवल काले ईसाई रह गए जो उन्होंने कन्वर्ट किए थे, वो भी धीरे से घर वापसी कर गए थे। और उस समय ये डेटा कहता है, वाइट पेपर अगर पढ़ेंगे मिनिस्टर ऑफ स्टेट का, तो वो ये कहता है कि प्रिंसली स्टेट्स में अप्रॉक्सीमेटली 49%, 49 वो बल्कि 59% वो कहते हैं ईसाई थे। अब 59% ईसाई कहाँ से आया और कहाँ चला गया? इसका मतलब है हमारे लोगों को ही उसने ईसाई घोषित कर दिया था जो पाइपलाइन में थे। खैर, लेकिन उस समय पॉलिसी उन्होंने बनाई कि कम से कम हम पाकिस्तान बनाकर छोड़ जाएंगे। अब जिना को, या तो वो जिना को यहाँ प्राइम मिनिस्टर बनाकर छोड़ते, जिना को प्राइम मिनिस्टर, जैसे कि वो माइनॉरिटी को प्राइम मिनिस्टर बनाकर छोड़ने का मतलब ये था कि गृह युद्ध में देश रहेगा और जब भी अवसर मिलेगा तो वापस आने का साधन उनके पास रहेगा। जिना ने ये बात रखी कि हम, आपने मुसलमानों से लिया था, मुसलमानों को दो। हकीकत यह है कि मराठों का शासन Delhi पर हो चुका था, मुगल खुद उस समय वेतनभोगी हो चुके थे, ये इतिहास बता रहा है। पानीपत की लड़ाई देख लीजिए, सदाशिव राव को देख लीजिए या मराठों के युद्ध देख लीजिए, तो उस समय मराठों से अंग्रेजों ने लिया है। आप सरजू अर्जुनपुर की ट्रीटी देख लीजिए, आप फतेहगढ़ की ट्रीटी देख लीजिए, तो आपको ये पता लगेगा उस समय की ट्रीटियों से कि सब मराठों से वापस लिया है उन्होंने, मुसलमानों से नहीं लिया। मुसलमान केवल और केवल मुगल बादशाह के रूप में उन्होंने इस्तेमाल किया क्योंकि उनको एक अथॉरिटी चाहिए थी जो उनको स्वीकार कर सके और जिसके नाम से वो फरमान जारी कर सके। तो अब अथॉरिटी के रूप में अभी भी उन्होंने रिकॉग्नाइज किया, उन्होंने रिकॉग्नाइज किया कि मुसलमान अथॉरिटी है, इसलिए वो वहां से वहां से वो फरमान जारी करवाते थे, उनको ऐश करवाते थे और उनको ऐश करने के लिए चाहिए थे। हिंदू समाज को वो ऐसा नहीं कर पाए, युद्ध हुए, युद्ध के बाद वो वैसा कर लिया। तो अब जिना ये कह रहा है कि आपने हमसे लिया है, हमको वापस दो। उन्होंने कहा ये संभव नहीं क्योंकि कांग्रेस इस समय डिस्कोर्स बदल चुकी है, कांग्रेस के आगे हो नहीं सकता। तो उसने कहा भूमि का एक मुझे टुकड़ा दे दो, मैं वहां से हिंदुस्तान फतेह कर लूंगा। अब भूमि का टुकड़ा टुकड़ा कहाँ दिया जाए? हकीकत में आंदोलन तो चल रहा था ईस्ट पाकिस्तान में, जो आज का बांग्लादेश है, और जो आज का पाकिस्तान है वो तो मांग ही नहीं रहा था कि अलग स्टेट मुझे उसे चाहिए, वो तो मोस्टली हिंदू बाहुल्य था। लेकिन जिन्ना की इस बात को लेकर भारत विभाजन की पॉलिसी माउंटबेटन ने बना दी। भारत विभाजन इसलिए क्योंकि वो भारत को फतेह करना चाहता था। पाकिस्तान उसने ले लिया, तेरह परसेंट आबादी थी, तेरह परसेंट आबादी पाकिस्तान लेकर चली गई, यानी कि 25 परसेंट भूमि उन्होंने ली। उस समय बयालीस लाख स्क्वायर किलोमीटर का भारत हुआ करता था, आज बत्तीस लाख स्क्वायर किलोमीटर का भारत है। दस लाख अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर भारत पाकिस्तान के कब्जे में चला गया, जबकि पाकिस्तान जबकि मुसलमानों की आबादी तेरह परसेंट थी। उन तेरह परसेंट आबादी में से भी यहाँ पर दो तीन परसेंट रुक गए और बाकी के वहां चले गए। ये दो तीन परसेंट फिर से सोलह परसेंट हो गए और वो वहां पर जो हो रहा है वो हो ही रहा है। जिन्ना लेकिन ये पॉलिसी लेकर आया था कि वो हिंदुस्तान को कब्जा करेगा, और उसकी केवल उसकी नहीं, क्योंकि इस्लाम की जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसमें एक भू राजनीतिक आंदोलन पीछे छुपा हुआ है। भू राजनीतिक आंदोलन से मतलब है या तो राजनीति पर कब्जा कर लो और उससे भूमि पर कब्जा करो, या फिर भूमि पर कब्जा कर लो और उससे राजनीति करो। तो भूमि ज्यादा से ज्यादा उनके पास होनी चाहिए। वो पाकिस्तान ले गए, हिंदुस्तान में मुसलमान वो सिस्टमेटिक छोड़ गए, बाकी के मुसलमानों को यहाँ अंदाजा भी नहीं रहा कि वो तो ये सोच रहे हैं हमने तो अपना वतन यहाँ पर छोड़ा। लेकिन जो की, की मुसलमान थे, जो बहुत माइंडेड मुसलमान थे, जिनके साथ पॉलिसी शेयर किया होगा जिन्ना ने, वो यहाँ पर बहुत बड़ी भूमिका में मौलाना आज़ाद जैसे लोग थे। मौलाना आज़ाद की बात करें या फिर हम ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बात करें, मस्जिदों की बात करें, भारत में वक्फ बोर्ड बनाने का भी प्रपोजल आ गया और वक्फ बोर्ड बन गया। फिर भी भूमि पर कब्जा कैसे हो, तो भूमि पर कब्जा करने के लिए कहीं मजारें बनाई जाएंगी, कहीं पर इमामबाड़े बनाए जाएंगे, तो कहीं ईदगाह बनाई जाएगी, तो कहीं मस्जिद बनाई जाएगी, कहीं खाली पीली नमाज पढ़ी जाएगी, कहीं पर झुग्गी झोपड़ी बसाकर कुछ और किया जाएगा। ये पॉलिसी के तहत भारत में शुरू हुआ, यानी कि सरकार की ज़मीन पर बैठकर वहां धीरे धीरे धार्मिक कृत्य करना शुरू करो और फिर उस भूमि पर एक टीन टप्पड़ डाल लो, एक छोटा सा छप्पर डाल लो और वहां पर कुछ गुम्मे लगाकर, कुछ कुछ ईंट लगाकर, गुम्मे लगाकर, ब्रिक्स लगाकर चार अगरबत्ती जलाना शुरू करो और धीरे धीरे उसको बढ़ाना शुरू करो। क्योंकि भारत रिलीजियस प्रधान देश है, इसलिए इस तरह के कृत्यों पर कोई ज़्यादा शंका नहीं करता। कुछ समय करेंगे चले जाएंगे, फिर नमाज पढ़ना शुरू कर दो। किसी मोहल्ले में एक ज़मीन ले लो, उसमें नीचे के फ्लोर में रहना सुनना शुरू कर दो, दुकानें शुरू कर दो, ऊपर की छत पर टीन डालकर वहां मस्जिद शुरू कर दो, एक ऊंचा सा लाउड स्पीकर लगा दो, लाउड स्पीकर लगाकर पड़ोसियों को परेशान करना शुरू करो और वहां अंडे शुंडे मीट मछली खाना शुरू कर दो, तो हिंदू धीरे धीरे वहां कटने लगेगा और फिर धीरे धीरे वो आने लगेंगे। ये उनकी पॉलिसी है। अब इसके तहत ही जो जमीन खाली पड़ी है, सरकार की जमीन है, नुजूल की जमीन है, उस जमीन पर मजार बनाकर कब्जा करना, ये भारत में उन्होंने पॉलिसी चलाई। उधर से जिन्ना जम्मू कश्मीर पर युद्ध करेगा, जिन्ना जिन्ना के बाद वाले भारत में किसी न किसी तरह से पैंसठ का युद्ध बिना किसी कारण के कर देंगे, इकहत्तर के युद्ध में खुद ही कूद पड़ेंगे और कारगिल करने का प्रयास करेंगे, उसके बाद अपरोक्ष युद्ध करेंगे, भारत में बम फोड़ना शुरू करेंगे, भारत को डिस्टर्ब करना शुरू करेंगे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह के नारे लगाने शुरू करेंगे, जेएनयू जैसी यूनिवर्सिटी में ड्रामे करना शुरू करेंगे। कुल मिलाकर भारत भूमि को कैसे कब्जा किया जाए ये पॉलिसी है। अब इसके तहत ही पार्कों पर कब्जा, पार्क पर धीरे से जहां मस्जिद बनी हुई है मस्जिद का रास्ता पार्क में खोल लिया और पार्क में मस्जिद का रास्ता खोलने के बाद धीरे धीरे वहां नमाज पढ़ने लगे तो हिंदुओं का जाना बंद हो गया। बाद में पार्क का दरवाजा बंद कर दिया, पार्क में ताला लगा दिया और वो अपना रास्ता बना लिया। हिंदू लड़ने की बजाय वहां से खिसकना शुरू हो जाता है। ये उसका स्वभाव, क्योंकि उस संसार की सबसे शांत प्रिय अगर कोई कौम है तो वो हिंदू समाज है। वो हिंदू समाज कन्फ्लिक्ट नहीं करना चाहता। परिणाम ये निकलता है कि उसके घर को भी वो कब्जा कर लेते हैं, उसके पूरे परिवार पर कब्जा कर लेते हैं, उसके पूरे क्षेत्र पर कब्जा कर लेते हैं और धीरे धीरे करके वो कश्मीर बना देते हैं, केरला बना देते हैं, बंगाल बना देते हैं, असम बना देते हैं, नॉर्थ ईस्ट बना देते हैं, भारत के अंदर हरियाणा के अंदर भी वो मेवात और वो बना नूह बना देते हैं। ये सब कुछ उनकी सिस्टमेटिक पॉलिसी है और हम वहां से खसकना शुरू कर देते हैं। बस हमारे पास डूबने के लिए समुद्र बचा है, जिस समुद्र में डूबकर आप मर जाइए, इसके अलावा आपके पास अब कोई भूमि नहीं बची, क्योंकि धीरे धीरे कटता कटता भारत अब छोटा सा भारत बचा है। भारतीय उपमहाद्वीप कभी भारत हुआ करता था, आज भारतीय उपमहाद्वीप में दे दस देश हैं और जो भारत बचा है उसमें भी तीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पैंतीस परसेंट आबादी वो कब्जा कर चुकी है। वक्फ बोर्ड के नाम से कब्जा है, मजारों के नाम से कब्जा है, इलीगल ऑक्यूपेशन के नाम से कब्जा है और इसके अतिरिक्त जो ऑक्यूपाइड लैंड हुआ, जो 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 कि इवैक्यू प्रॉपर्टी हुआ करती थी, जिसको आप शत्रु संपत्ति कहते हैं, वो भी कब्जा कर लिया और सिस्टमेटिक तरीके से किया। अब इस बात को लेकर एक मामला Delhi का, Delhi हाईकोर्ट के पास पहुंचा। पिटीशन दाखिल करने वाला पड़ोसी एक मुसलमान ही था। उसने कहा कि जामा मस्जिद, जो कि बहुत बड़ी मस्जिद है देश की, जामा मस्जिद के पास दो बड़े पार्क थे, उन दोनों पार्कों को जामा मस्जिद ने कब्जा कर लिया है। जामा मस्जिद ने कब्जा करने के बाद उसमें ताले डाल लिए हैं। अब पब्लिक का कोई भी व्यक्ति जामा मस्जिद के अंदर नहीं घुस सकता क्योंकि वो पार्क भी जामा मस्जिद हो गया। मामला हाईकोर्ट पहुंचा। हाईकोर्ट ने उस बात पर तफ्तीश करवाई तो एमसीडी ने कहा कि वो सब पार्क हमारे हैं, सरकारी हैं। जब ये केस चल ही रहा था उसी दौरान उसी समय पर एक और वक्फ बोर्ड घुस गया। वक्फ बोर्ड इंप्लीट कर करके ये कहता है कि साहब हमारे जो जो उसके दो गेट हैं उन पर हमारे ताले पड़े हुए हैं और चूंकि हमारे ताले पड़े हुए हैं इसलिए ये जो पार्क जिनकी चर्चा हो रही है ये वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है। अब वक्फ बोर्ड लगातार ये कोशिश कर रहा है कि जामा मस्जिद को वो वक्फ बोर्ड घोषित कर दे और जामा मस्जिद का शाही इमाम ये कहता है कि नहीं, ये तो हमारी पर्सनल प्रॉपर्टी है, ये हमारे बाप दादों ने बनाई, ये इसमें तुम घुस नहीं सकते, वक्फ बोर्ड का कोई लेना देना नहीं। इसलिए वक्फ बोर्ड बनाम जामा मस्जिद भी लगातार चलता रहता है कब्जे के चक्कर में। लेकिन इस मामले में एमसीडी ने जो अपनी रिपोर्ट लगाई और बाकी जो इन्वेस्टिगेशन हुआ उसमें पता लगा कि पार्क तो सरकारी है, रिकॉर्ड में भी सरकारी चढ़ा हुआ है, तो खाली क्यों नहीं करवाते? खाली करवाने के लिए Delhi हाई कोर्ट ने उनको कहा, सरकार को केजरीवाल सरकार बैठी हुई है और एमसीडी भी इस समय केजरीवाल के पास है, तो केजरीवाल सरकार की एमसीडी को उन्होंने यह आदेश दिया कि इसको खाली करके हमारे पास बताइए।
वक्फ बोर्ड ने तब तक ये कहा कि साहब अगली तारीख में वक्फ बोर्ड ये बोला कि साहब हमें देखना पड़ेगा, हम एक बार इंस्ट्रक्शन ले लें वाकई में मेरे ताले पड़े हुए हैं कि नहीं पड़े हुए हैं, क्योंकि वक्फ बोर्ड पहले कह रहा था मेरे ताले पड़े हुए हैं, ये मेरे कब्जे में है, लेकिन बाद में जब उन्होंने कहा इसको खाली करना है तुम खाली करवाओ, तब वो कहने लगे कि नहीं साहब इसमें देखना पड़ेगा कि ताले हमारे पड़े हैं कि नहीं पड़े हैं, हम जरा वक्फ बोर्ड से इंस्ट्रक्शन ले लें, उनके वकील बोले, और वो इस तरह किनारा काट गए। लेकिन शाही इमाम या जो जामा मस्जिद है, जामा मस्जिद से कहा गया कि इंक्रोचमेंट खाली करो। जामा मस्जिद ने खाली नहीं किया, क्योंकि भाई वो तो नमाज करवा रहे हैं, वो तो अजाने करवा रहे हैं, वो तो वहां बैठ रहे हैं, वहां विश्राम कर रहे हैं, पूरा कब्जा उन्होंने कर लिया। उनकी तो वो इंटरनेशनल पॉलिसी है जिसके तहत वो कब्जा करते हैं। वो तो शुरू से आज 1500 सालों से यही चल रहा है, कभी सीरिया पर हमला चल रहा है, तो कभी सूडान पर हमला चल रहा है, तो कभी हिंदुस्तान पर हमले हुए, तो कभी शिनजियांग पर हमले हुए, तो कभी ये हमले की वो हमले, और आक्रांताओं ने सारे संसार को कब्जा करके रखा, चंगेज खान से लेकर और उधर मुगल बादशाह और उधर के सभी लोग, उन्होंने एक ही पर्पस के लिए होता था, आप इस्लाम में कन्वर्ट हो जाओ, कन्वर्ट नहीं होगे तो फिर मारे जाओगे, हमारे मलमूत्र ढोगे ढोगे। और हिंदुओं ने मलमूत्र ढोना पसंद किया, जिनको हमने बाद में धर्म भंग होने की संज्ञा दे दी और इन शॉर्ट उनको भंगी कह दिया। उसमें ब्राह्मण भी हुआ करते थे, उसमें क्षत्रिय भी हुआ करते थे, उसमें वैश्य भी हुआ करते थे, और उसमें भारत की वो जातियां जो संघर्ष कर रही थी लेकिन वो कन्वर्ट नहीं हो रही थी, मरने की बजाय उन्होंने मलमूत्र ढोना पसंद किया, वो आज भी धर्म भंग के कारण भंगी कहे जाते हैं। आप सोचकर देखिए कि संसार में क्या, हमारे देश में क्या क्या नहीं हुआ। अब बात यहां पर आती है कि एमसीडी उसको खाली क्यों नहीं करवाती। आज जब हाई कोर्ट में मामला गया तो एमसीडी प्रेजेंट ही नहीं हुई, एमसीडी एब्सेंट हो गई और एमसीडी का कोई जवाब उसमें नहीं आया। Delhi हाई कोर्ट ने उस बात को ध्यान में रखते हुए एक कड़ा इंस्ट्रक्शन जारी किया कि आप उसको खाली क्यों नहीं करवाते, आप एमसीडी क्या कर रही है, एमसीडी उसको खाली करवाए, ये जनता के पब्लिक के एक्सेस के लिए खोला जाए। पब्लिक के लिए पार्क बने होते हैं, एमसीडी उसकी कस्टोडियन है, कस्टोडियन होने के नाते एमसीडी का यह दायित्व बनता है किसी पार्क पर किसी का इंक्रोचमेंट ना हो पाए और किसी पार्क कोई कोई भी पार्क किसी के कब्जे में ना आ पाए। लेकिन यहां पर चूंकि मुस्लिम तुष्टिकरण का मामला चल रहा है, इसलिए Delhi वक्फ बोर्ड भी अपने अपने वो उनका हिदायतुल्लाह देखा, वो क्या नाम है उसका, नजरुल्लाह हिदायतुल्लाह क्या नाम है पता नहीं, उसको देखा होगा, वो उसके ऊपर अब वक्फ बोर्ड की संपत्तियां बेचने, उसमें अपॉइंटमेंट करने, वक्फ बोर्ड के लिए जो मुल्ला मौलवी अपॉइंट किए जाते हैं उनके अपॉइंटमेंट में पैसा, और इतने बड़े घोटाले उसके अमातुल्लाह के खिलाफ लगा दिए गए हैं कि अमातुल्लाह अब जेल से बाहर नहीं आएगा। जहां जहां मस्जिदों ने कब्जा करके रखा है वहां बुलडोजर, आपने देखा था जहांगीरपुरी में बुलडोजर लगाने की कोशिश की गई थी, तब बुलडोजर लगाने की उस प्रक्रिया में एमसीडी बीजेपी के पास हुआ करती थी। बीजेपी की एमसीडी लगातार उसको खाली करवाने का प्रयास कर रही थी, तब Delhi सरकार वहां मस्जिदों को बचा रही थी। अब तो एमसीडी भी उनके पास ही है और एमसीडी उनके पास मतलब केजरीवाल के पास है। एमसीडी केजरीवाल के पास होने की वजह से अब तो तुष्टिकरण का पूरा खेल वहां पर खेला जा रहा है। इसी प्रकार के इंक्रोचमेंट UTTER PRADESH में थे। योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने उस समय एक सर्वे के ऑर्डर कर दिए थे और nineteen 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 eighty six या एट्टी सेवन में मुलायम सिंह सरकार के द्वारा सरकारी जमीनों को आ, उनके नाम चढ़ाने की बात कह दी गई थी। उस ऑर्डर को कैंसिल किया गया है और अब इस समय बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के द्वारा उन जमीनों पर दोबारा सर्वे करने के बाद उनको वापस लिया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि अगर जमीन सरकारी थी तो कभी भी किसी भी सरकार के ऑर्डर के द्वारा उसको अलॉट नहीं किया जा सकता। सरकारी जमीन पब्लिक की होती है, सरकार उस पर डिसीजन नहीं ले सकती, पब्लिक उस पर डिसीजन ले सकती है। तो इसलिए सरकार को अगर अलॉट करना है तो सरकार फ्रेश अलॉट करे, लेकिन जो पहले से पब्लिक की प्रॉपर्टी घोषित है उस प्रॉपर्टी को अलॉट करने का अधिकार आपको नहीं है, खासतौर से बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को नहीं है। अगर आपको करना है तो विधानसभा में रेजोल्यूशन लाइए और फिर वहां पर वो पास करिए। तो विधानसभा में रेजोल्यूशन तो आया नहीं था, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का ऑर्डर था। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के ऑर्डर को योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने खत्म करवा दिया था और कहा था इन जमीनों को वापस लो। हालांकि उसमें शमीम अहमद उप सचिव बैठा हुआ था माइनॉरिटी का, उसने जो आदेश किया वो आदेश आधा अधूरा किया। वक्फ बोर्ड, वक्फ के सर्वे का आदेश भी UTTER PRADESH में सही से नहीं हो पाया। उसका कारण था क्योंकि वक्फ वक्फ के मामलों को उनका जो जो सेक्रेटरी देख रहा था वो खुद में एक मुस्लिम था। मुस्लिम की एक खास बात और लोग कहते हैं वो ये है कि वो पहले मुसलमान है, बाद में सरकार का एम्प्लॉय है। अगर वो मुसलमान नहीं है तो सरकार के एम्प्लॉय कैसे हो सकता है, और मुसलमान है तो अल्लाह का काम करेगा और अल्लाह की सारी ज़मीनें मानते हैं और इसलिए ये वो वो देकर आएगा। यही कारण था कि शमीम अहमद का ऑर्डर उस समय सही नहीं हो पाया था। Delhi सरकार के खिलाफ यानी कि केजरीवाल के खिलाफ हाईकोर्ट का ये जो कमेंट आया, हाईकोर्ट का जो आदेश है, हाईकोर्ट उस पर बुलडोजर लगाने की रिकमेंडेशन कर रहा है कि उसको इंक्रोचमेंट को खाली करवाया जाए और इंक्रोचमेंट को खाली करवाकर पब्लिक को दे दिया जाए। ऐसा लेकिन केजरीवाल की सरकार करने के लिए तैयार नहीं है। यही कारण था कि हाई कोर्ट ने आड़े हाथों लेते हुए एमसीडी को इंस्ट्रक्शन जारी किए हैं कि आप उस इंक्रोचमेंट को खाली करवाएं। अब बुलडोजर, मैं तो उनको रिकमेंड करता हूं कि अगर बुलडोजर उनके पास ना हो तो UTTER PRADESH में बहुत सारे बुलडोजर हैं, बुलडोजर UTTER PRADESH से ले लीजिए और बुलडोजर लगाकर उसको खाली करवाइए। बात जामा मस्जिद के मामले को भी सुलटाना आवश्यक है क्योंकि जामा मस्जिद ने ये जो इंक्रोचमेंट करके रखा है, इसके अतिरिक्त जामा मस्जिद ऐसा कहते हैं एक वहां पर विशालकाय मंदिर हुआ करता था जिस मंदिर को तोड़कर जामा मस्जिद बनाई गई थी। उसका विवाद बार बार कोर्ट में जा रहा है और कोर्ट उस पर क्या डिसाइड करता है या क्या कर रहा है ये तो भविष्य ही बताएगा। लेकिन आज की सिचुएशन ये है कि वहां पर कब्जा एमसीडी का ना होकर कब्जा जामा मस्जिद का है, जिसमें वक्फ बोर्ड और जामा मस्जिद दोनों शामिल हैं। अब वो दोनों मिलकर उस कब्जे को बरकरार कैसे रखें और एमसीडी पीछे हट रही क्योंकि एमसीडी केजरीवाल के पास है और केजरीवाल तुष्टिकरण की नीति पर बिल्कुल खरे उतरने वाले इंसान हैं, इसलिए वो विवाद पड़ा हुआ है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद अब क्या होता है वो भविष्य बताएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।